तो ये जो वीडियो है ये थर्स्डे का वीडियो है और बच्चे जो है स्कूल जा चुके थे आज हस्बेंड आफिस नहीं गए थे तो अब बस यहाँ पर जो है अपना मैं घर का जो काम होता है वो शुरू कर रही हूँ जो हमारा मौनिंग रूटीन होता है तो सबसे पहले यह वाला रूम जो है इसको मैं क्लीन करूंगी क्योंकि यही वाले रूम में हम सब लोग रहते हैं तो इसी में ही ज्यादा जो है मैसी रहता है तो बस ब्लैंकेट्स वगेरा फोल्ड करके और इस रूम का मैट्रेस प्रोटेक्टर जो है ना वो मैंने वाश किया था तो आज जो है मुझे वो भी लगाना है क्योंकि ना जब तक मैट्रिस प्रोटेक्टर लगा रहता है ना इन गदो पे तो बैट्शीट जो है वो बहुत अच्छे से बिचती है बिल्कुल भी खराब नहीं होती है और अब हैबिट भी हो जा लेकिन फिर भी काफी लोग पूछने से बता रही हूं और यह बहुत अच्छे निकले है मैं इनको कितनी बार तो वाश कर चुकी हूं बिल्कुल भी खराब नहीं हुए है कहीं से भी फटे नहीं है तो देखिए यहां पर यह वाला रूम जो है मैंने ठीक कर लिया था उसक फिलाल मैंने साइड में रख दिया है और उसके बाद मैं बनाऊंगी रोटियां तो हम दोनों नाश्ता नहीं किया था और सुबह मैंने बच्चों के लिए बनाया था शाही पनीर तो इसलिए मैंने रेसिपी भी जादा शेयर नहीं की और सुबह आज थोड़ा सा लेट हो उठने में मतलब नॉमली मैं उठ जाती हूं पांच सवा पांच तक लेकिन आज मुझे पॉने च्छे हो गए थे और फिर जैसे वीडियो बनाऊ और शूट करते रहो तो थोड़ा सा टाइम मौट जादा हो जाता है तो फिर सुबह मैंने वीडियो शूट नहीं किया तो ब मौसम को देखके डिसाइड करती हूँ कि मुझे सूट पहनना है या नॉर्मल टी शिर्ट पहननी है तो मैंने सूट डाल लिया था क्योंकि मौसम अच्छा हो रहा था और जैसे ही सूट डाला थोड़ी दिर बाद मौसम हो गया खराब खराब मतलब कि गर्मी शुरू हो पहन दिये और साड़ी में तो खेर कहना ही किया उसमें तो बिल्कुल भी काम नहीं होता है कोशिश बहुत करती हूँ कि सूट पहन के काम करूं लेकिन वही होता है आदत जैसी बना लो अब आदत चूट गई है तो सबसे ज़्यादा कमफरेबल ना मुझे टी-शिर्ट और मतलब लोवर में ही लगता है लेकिन फिर भी जो है मैंने काफी देर तक इस सूट को पहन के रखा उसके बाद फिर दुपेर में एक वक्त ऐसा आया कि फिर मैंने जो है चेंज करके अपना टी-शिर्ट ही डाल ली थी तो देखिए उदर मैंने रोटी वगेरा बनाई और ब अधिर देखिए और फिलहाल मैं सोफे के कवर नहीं बिचा रही हूं कि बहुत सारे कॉमेंट्स आ रहे थे कि दी सोफे के कवर जो हटा दो एक्चुली मैंने वह इसलिए वह बंगाया थे क्योंकि मेरे सोफे ये बिल्कुल खराब हो गए है ये ना फट रहे है और अच्छ करने के लिए वही होता ना बजट भी होना चाहिए और कोई सोफा सस्ता तो आता नहीं है क्योंकि जब चीज लेने जाओ तो फिर ऐसा होते कि अच्छी ही ले लो एक ही बार लेनी है तो देखते हैं कब तक आएगा खैर अभी तो टाइम है फिलहाल मैंने डस्टिंग कर ली है उसके बाद मैंने फटाफट से घर में लगाई जाड़ू और फिर यहाँ पर बस मैंने पोचा लगा लिया था अबना मैंने ये डिसाइड किया है ना कि मैं एक दिन तो मैजिक मॉप से पोछा लगाऊंगी और एक दिन बैट के ऐसी लगाऊंगी ताकि मेरी भी थोड़ा सा एक्सेसाइज हो जाए वैसे मैं काम पूरा करती हूँ घर का लेकिन मुझे लगता है फिर भी मुझे थोड़ा स का टाइम है ना वो उस टाइम का होता है जिस टाइम पे बच्चे स्कूल जाते हैं तो जब मैं घर आती हूँ ना बच्चों को छोड़के तो उस टाइम तक तो योगा की मतलब मतलब वो लास्ट चल रहा होता है पांदस मिनट बाद तो फिर योगा की जो क्लास है वो खतम हो जाती है तो टाइमिंग ऐसी है कि जाना पॉसिबल नहीं हो पाता है लेकिन वही है कि अभी मैंने ये डिसाइट किया है कि मैं घर में ही थोड़ा सा और कामों को ना मतलब ज्यादा सुख सुविदाओं के साथ ना करके थोड़ा सा हाड वर्क करूंगी जैसे हम पोछा लगा लेते ना मैजिक मॉप से फटाफट से की खड़े-कड़े पोछा लग जाएगा लेकिन अब मैंने सुचे कि नहीं थोड़ा सा बैट के लगाऊंगी तो थोड़ी और अच्छे से एक्सेसाइज होगी तो बस अपना घर के लिए डाल वगरा जो भी बनानी हो तो इस टाइम पे ही बॉइल करने के लिए चड़ा दो तो जब तक और काम होते रहते हैं कीचन तब तक अपना डाल जो है वह भी बॉइल हो जाती है और आज मैं बनाने वाली हूँ उड़द और चने की डाल तो बस दोनों डालों को जो है मैंने निकाल लिया है और कटोरी से नाप के मैं बनाओंगी क्योंकि अगर ऐसे ही मैं डबो से डालती हूँ न तो मेरे जादा ही बनती है इसलिए मैं आज कटोरी से नाप के रख रही हूं ताकि लिमिटेड बने एक्स्ट्रा ना बने क्योंकी अब क्या होता है ना कि अगर मैं दुपैर की दाल बच्चे को शाम को बोलती हूं खालो तो विदाँश तो clear मना कर देता है बोलता है बस जो दाल दुपैर में बनी है न वो आप दूसरे time मत खिलाया करो वो तो कभी उनका पसन्ट का कुछ बना होता है जैसे रा कोमेंट्स आये थे कि जो अचार की बढ़नी है या नमक वाली है तो यह आपने कितने की लिए थी तो यह मैं बता हूँ यह तो हमने बहुत सस्ती लिथी दीवाली के टाइम पे पचास रुपे में दो मिल रहे थे दो सैट होते ना पेर से मिल रहे थे तो तब लिए थे हमने तो उसी टाइम पे लेनी चाहिए यह सारी चीजें तो उस टाइम पे क्या होता है ना सस्ती सस्ती मिल जाते है बहुत अच्छी और मेरे पास काफी सारी रखी हुई है यह इनफेक्ट मैंने कुछ तो दी भी है इदर उदर वह यह कि जब तक मैंने बरतन वगेरा धोये तब तक दाल भी बॉइल हो गी थी तो मैंने साथ के साथ जो है ना दाल को फ्राइब भी कर दिया था और एक तरफ चाबल भी बना दिये थे ताकि मेरा जो कीचन का काम है जो लंच वाली टेंशन है वो भी दूर हो जाए तो मै अपने कामना टाइम से कर लेती हूँ ताकि फिर आगे मुझे दिक्कत ना हो उसके बाद आप लोगों से मैं सीधा शाम को मिल रही हूँ और आज डिनर वगेरा कुछ भी नहीं बनाया था मैंने क्योंकि दोनों बच्चों को जाना था उनके फ्रेंड के बर्थडे पार्ट अधिन ऐसे ही निकल गया पता ही नहीं चला सुबह से शाम कब हो जाती है घर के कामों में बीजी रहते रहते हैं वाकि पता नहीं चलता है तो बस यहाँ पर हो गई है पूजा और जैसे की दिनर वगेरा तो कुछ बनाया नहीं था तो कुछ फिर इसके बाद मैंने शूट भी नहीं किया और विस हम सो गयते फिर उसके बाद और यहाँ पर मैं आप लोग से मिल रही हूँ नेक्स डे मॉनिंग मतलब की आज सुबह का ही वक्त है तो घर के सारे काम हो चुके है बस यह थोड़े से कपड़े थे फोल्ड करने के लिए तो इनको मैं कर रही हूँ फोल बाहर जो है ना हलकी फुलकी सी बारिश लगी हुई है जैसे रिम जीम रिम जीम बारिश होती है ना लेकिन यह तो है कि जैसे बारिश जब तक रहती है ना तब तक मौसम बड़ा सुहाना रहता है लेकिन जैसे ही यह बारिश बंध हो जाती है थोड़ी सी दिरकले भी मस हो जाती है तब बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है फिर लगता है कि यह वाली बारिश होनी है नहीं चाहिए अभी फिलहाल आज तो अच्छी बारिश हो रही है तो देखते हैं कि कब तक होती है अच्छी बारिश हो रही है आज सुबे से बारिश लगी हुई है तो मौसम नहीं बहुत अच्छा हो गया है बहुत सुहाना हो गया है यह देखिए आज लग रहा है कि हाँ बरसाज शुरू हो गई है आज सुबे से ही बारिश लगी हुई थी मतलब जब बच्चों को स्कूल का टाइम हुआ था ना उसके बाद से ही बारिश शुरू हो गई थी और फाइनली जो है अच्छा लग रहा है और इस टाइप की जो बारिश होती है ना वो जल्दी से रुकती भी नहीं है मतलब ऐसा थोड़ा से रुकेगी फिर थोड़ी सी होनी शुरू हो जाएगी और यह है कि फैन में काम चल रहा है अभी फिलाल एसी की जरूरत नहीं है हवा चल रही है और दिन से वेट हो रहा था इस वाली बारिश का जब हम लोग रोज सुनें ना न्यूज में कि वहां भी बारिश हो रही है वहां भी बारिश हो रही है यहां क्यों नहीं हो रही है लोगों से एक बात और शेयर करनी है कि आज फाइनली हम इसका काम जो है वो खतम करने वाले है इसका काम खतम करने वाले है इसका मतलब यह ह कि आज फाइनली यह एक्वेरियम जो है आबाद होने वाला है और इसमें जो है मचलिया भी आ जाएंगी तो आपको याद होगा कि इसमें प्लांट्स लगाये थे काफी सारे मेरे पदीदे बहुत मैंनत करते हैं लेकिन वो प्लांट्स ना किसी वज़े से जो है हो ही नहीं प प्लांट्स मंगवाएं है एक्वेरियम के लिए देखे यह सारे प्लांट्स जो है आज लगने वाले हैं और यह काफी दूर से आए हैं बेंग लॉडե्से आया ह्योगई हैं बनी-कार्ट्स मुइल इसक्वा कूराम इसलाव कर लेकिन ठीक है और अभी तो इछोटे छोटे लेकिन जैसे इनको पानी में डालेंगे ना तो यह अच्छे से ग्रो हो जाएंगे और बहुत सुंदर लगता है हमें यह मतलब लाइव प्लांट्स जो होते ना वह अच्छे लगते मतलब आर्टिफिशल नहीं अच्छे लगते तो बस अभी इनको हम लोग लगा देंगे और यह कुछ सेट अप इस तरीके से तयार कर दिया है यह जो पत्थर है ना यह भी जो है ना वहां से लेकर आयते हैं यह हरी दुवार से तो जैसे ही प्लांट्स आये यह सीधे चले गए हैं मार्केट क्योंकि इनसे वेट नहीं हुआ अभी यह प्लांट लगाएंगे और मचलिया भी लेकर आ जाएंगे जब तक हमारे गर में मचलिया थी ना इतनी जादा पॉजिटीव एनर्जी आती थी ना इतना अच्छा लगता था और जब से यहां पर खाली पड़ा रहता है ना तो जैसे मैं सुबह उठती थी ना तो इसको देखके ना खाली-खाली करता हूंगी और उससे पहले मैं थोड़ा से अपना कीचन समिट लेती हूं मेरे घर का पूरा काम हो चुका है मैं व्लॉग की एडिटिंग में लग गई थी रेकिन कीचन जो है मैंने क्लीन नहीं किया है तो मुझे कीचन क्लीन करना है और राजम जो हो मैंने बॉयल कर दिय